Good afternoon to all of you. इस वीडियो में हम लोग single phase half wave rectifier uncontrolled rectifier with R E load पढ़ेंगे, ठीक है? तो सिंपली इस लोड को हम लोग बैटरी चार्जिंग भी बोलते हैं, ठीक है? तो सिंपली पहले हम लोग क्या पढ़े थे, इससे पहले आर एल लोड पढ़े, उसके बाद R L load with freewheeling diode पढ़े। इस वीडियो में हम लोग सिंपली देखेंगे कि अगर हम लोग आर के साथ एक ई को कनेक्ट करेंगे, ठीक है, बैटरी चार्जिंग कनेक्ट करेंगे बैटरी को, तो देखेंगे कि मेरा Rectifier का परफॉर्मेंस कैसे चेंज होता है, ठीक है। तो सिंपली हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये मेरा सर्किट डायग्राम है, सिंपल से ये मेरा सर्किट डायग्राम है RE Load का, ठीक है। इस पर हम लोग एक पावर डायोड लिए हैं, एक वी एस है सप्लाई वोल्टेज, ठीक है, आर है और वी, मीन्स इन दोनों के अक्रॉस हमको आउटपुट वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ से अगर वेवफॉर्म देखेंगे तो ये मेरा पहला साइनोसॉइडल वेवफॉर्म होगा, ठीक है, ये मेरा साइनोसॉइडल वेवफॉर्म है, सिंपली ये मेरा वेवफॉर्म का बात हो रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन है ई, ई क्या है मेरा बैटरी, ठीक है। तो बैटरी का मेरा यहाँ पे पोटेंशियल मीन्स आप एक मेरा इनपुट वैल्यू मीन्स अगर आप यहाँ बैटरी दे रहे हो तो इसका कुछ ना कुछ वैल्यू होगा, तो वो भी मेरा वैल्यू तो यहाँ प्रेजेंट होगा ही। तो सिंपली हम लोग एक माने हैं कि ये मेरा लाइन जो है वो उसका वैल्यू ई है, ठीक है। तो ई को भी हम लोग यहाँ पे मान लिए, ठीक है। अब हम लोग केस देखेंगे सिंपली कि अगर मान लीजिए हम लोग केस देखेंगे मीन्स फर्स्ट साइकिल जो है मेरा ज़ीरो टू पाई है, ठीक है, ज़ीरो टू पाई मेरा पहला साइकिल है, ठीक है। अब इस साइकिल में अगर हम देखेंगे तो ये साइकिल मेरा थ्री पार्ट पे डिवाइड हुआ, पहला ज़ीरो टू थीटा वन, ठीक है, फिर थीटा वन टू, पहले देखिए ये ज़ीरो टू थीटा वन ये पोर्शन, फिर theta one two theta two ये पोर्शन, फिर थीटा टू टू पाई, ये सेकेंड, ये third portion, means three part पे डिवाइड है, ठीक है। तो अगर हम बात करें इसको देखिए, ये जो लाइन है यहाँ पे जो कट रहा है मीन्स जो मेरा ई लाइन है जहाँ पे मेरा साइन वेव को वो कट कर रहा है, जो पहला कट कर रहा है उसको हम लोग थीटा वन माने, दूसरा जो कट कर रहा है उसको थीटा टू माने, ठीक है। तो जो थीटा वन है अगर हम बोलेंगे तो ई का मेरा वैल्यू क्या है, ई का वैल्यू, तो हम लोग ई का वैल्यू बोल सकते हैं ना कि V M sine theta one होगा, ठीक है, V M sine theta one, जिससे हम थीटा का वैल्यू आराम से फाइंड कर सकते हैं। थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, इससे क्या हो जाएगा, इसको अगर हम इंटरचेंज करेंगे तो थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, sine inverse V M by E, ठीक है। मीन्स अगर थीटा वन का वैल्यू अगर वी एम और ई आपको पता है तो थीटा वन का वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसका कंसेप्ट हम लोग बाद में पढ़ेंगे, आगे जब हम लोग Controlled Rectifier पढ़ेंगे उस टाइम हम लोग देखेंगे कि इसका यूज़ क्या है, क्या फाइंड करते हैं। जब हम लोग फायरिंग एंगल का डिस्कस करेंगे तब उस टाइम हम लोग इसका इंपॉर्टेंस ज़्यादा है। बस अभी हम लोग बेसिक कंसेप्ट पढ़ रहे हैं कि आर के साथ जब हम लोग बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो उसका परफॉर्मेंस कैसे चेंज होता है, ठीक है। तो सिंपली अब ये जो थीटा टू यहाँ देखिए, ये थीटा टू क्या है मेरा, थीटा टू को अगर हम लोग देखेंगे तो ये थीटा टू हम लोग बोल सकते हैं ना pi minus theta one is equals to theta two है। तो सिंपली हम लोग यहाँ लिखे where theta two is equals to this, और जो थीटा वन है वो मेरा क्या है simply sine inverse V M by E. ठीक है, अब हम लोग धीरे धीरे केस पढ़ेंगे। अगर पहला केस में क्या होगा, दूसरा केस में क्या होगा, तीसरा केस में क्या होगा। ठीक है, तो पहला हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे सबसे पहला वाला लेते हैं ज़ीरो टू थीटा वन। अब ज़ीरो टू थीटा वन देखिए ये वाला पोर्शन है, यहाँ पे अगर ज़ीरो टू थीटा वन पे क्या है मेरा V S is less than E, means इसका जो पोटेंशियल है और इसका जो पोटेंशियल है, मीन्स ई का जो पोटेंशियल है, मीन्स ई का वैल्यू यहाँ पे होगा और यहाँ पे वी वी एस होगा। ठीक है, तो जो ई का वैल्यू है वो मेरा अगर ग्रेटर हो जाएगा वी एस से, इस मीन्स कि जो डायोड का कैथोड है वो पॉजिटिव हो जाएगा उसके एनोड से, इट मीन्स डायोड मेरा क्या हो जाएगा रिवर्स वाइज पे चला जाएगा। जब भी डायोड रिवर्स वाइज पे जाएगा तो भी फिर मेरा जो आउटपुट वोल्टेज क्या होगा वो इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ये प्रेजेंट है, इसलिए जो मेरा आउटपुट वोल्टेज आया है ज़ीरो टू थीटा वन में वो मेरा ज़ीरो से थीटा वन मेरा ई का वैल्यू आया। ठीक है, तो आउटपुट वोल्टेज क्या आ जाएगा ई हो जाएगा, तो सिंपली हम लोग ई लिख दिए। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे जब theta one to theta two जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट जब theta one to theta two, ठीक है, अब theta one to theta two देख रहे हैं, यहाँ पे क्या है मेरा V S is greater than E, it means जब theta one to theta two, यहाँ पे देखिए जो मेरा वेव है वो साइन वेव को फॉलो कर रहा है। ठीक है, इट मीन्स यहाँ क्या हो रहा है मेरा जब V S is greater than V हो जाएगा, थीटा वन से थीटा टू के ये जो वी एस का पोटेंशियल है वो मेरा ई के पोटेंशियल से जब ज़्यादा तब ज़्यादा हो जाएगा, और डायोड मेरा उस टाइम क्या हो जाएगा फॉरवर्ड वाइज, मीन्स अब यहाँ पे V S is greater than E हो गया, तो अब यहाँ पॉजिटिव हो गया, यहाँ नेगेटिव, इट मीन्स ये डायोड मेरा कंडक्ट करेगा, डायोड कंडक्ट करेगा। ठीक है, डायोड कंडक्ट करेगा तो ऑब्वियसली मेरा वोल्टेज आएगा, तो वोल्टेज मेरा क्या आएगा आई इंटू आर, मीन्स इसके अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो प्लस ई होगा। ठीक है, मीन्स अब यहाँ से मेरा करंट फ्लो कर रहा है, तो यहाँ से अगर करंट फ्लो करेगा तो यहाँ से अगर करंट फ्लो करेगा तो आई के अक्रॉस, आई के थ्रू करंट फ्लो करेगा और ई के भी थ्रू करंट फ्लो करेगा। तो हम लोग सिंपल से ये रिलेशन लिख सकते हैं ना, V output is equals to I into R plus E. ठीक है, इससे हम लोग ई आई नॉट का वैल्यू कैसे निकालेंगे, सिंपली इंटरचेंज करेंगे तो आई नॉट इज इक्वल्स टू क्या, V naught minus E upon R होगा। ठीक है, तो सिंपली हम लोग यहाँ पे देखें कि जो आउटपुट वोल्टेज होगा तो सिंपली हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, मीन्स यहाँ जो करंट मेरा फ्लो कर रहा है, मीन्स यहाँ से जो करंट आ रहा है वही मेरा सेम आउटपुट वोल्टेज भी हो रहा है, मीन्स जो वी एस था वही वी एस भी फॉलो करेगा आउटपुट वोल्टेज। तो सिंपली हम लोग यहाँ आउटपुट वोल्टेज अगर फाइंड करेंगे तो सिंपली वो क्या करेगा, यहाँ हम लोग ये भी लिख सकते हैं ना कि जो मेरा आउटपुट वोल्टेज है वो मेरा क्या आ रहा है, V M sine omega t भी आ रहा है, ठीक है। ये इज इक्वल्स टू क्या है, V M sine omega t होगा, तो मेरा सिंपली यहाँ पे फॉलो कर रहा है theta one to theta two. जब हम लोग थर्ड केस देखेंगे थीटा टू टू पाई, तब देखिए क्या होगा, तो वी एस मेरा फिर से क्या हो जाएगा, लेस देन ई हो जाएगा। मीन्स जब थीटा टू से थीटा टू से जब पाई पहुँचेंगे तो यहाँ पे फिर से मेरा डायोड कंडक्ट करना छोड़ देगा। क्यों? क्योंकि इसका पोटेंशियल इसके पोटेंशियल से ज़्यादा हो गया, means E is greater than V S हो गया। तो फिर अगेन मेरा जो डायोड होगा वो मेरा रिवर्स बाइस चला जाएगा, जिसके चलते मेरा जो आउटपुट वोल्टेज आएगा वो मेरा ई आ जाएगा, ठीक है। अब, अब ये तीनों केस पे अगर हम लोग करंट का बात करें तो सबसे पहला केस में करंट क्या होगा, जब मेरा डायोड रिवर्स बाइस होगा यानी कि I naught is equals to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सिंपली देखिए I naught is equals to हम लोग जीरो पुट किए, ठीक है। थर्ड केस का बात करें जब V S is greater than E हो जाएगा, मीन्स जब मेरा डायोड फॉरवर्ड बाइस होगा तो उस टाइम मेरा सेम फॉलो करेगा वी एस की तरह, तो सिंपली वी एस की तरह मेरा कंडक्ट कर रहा है डायोड, ठीक है। फिर थर्ड केस क्या था मेरा, theta two to pi, means theta two to pi, यहाँ पे, यहाँ पे डायोड मेरा कंडक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि वो रिवर्स बाइस पे था, तो मेरा करंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो सिंपली ये मेरा था एक सिंपल सा जीरो टू पाई। फिर अब देखेंगे दूसरा केस, ये मेरा केस वन का थ्री पार्ट था, वन टू और थ्री, ठीक है। अब हम लोग केस टू देखेंगे इस पर। केस टू क्या है मेरा, pi four pi to two pi, ठीक है। यहाँ से देखते हैं four pi to two pi क्या है, four pi to two pi मेरा सिंपली सा बात है, जब पाई से टू पाई जाएगा तो मेरा वी एस यहाँ पे ग्रेटर देन ई हो जाएगा, सॉरी ई मेरा यहाँ ग्रेटर देन रहेगा वी एस से, तो जिसके चलते मेरा डायोड मेरा रिवर्स बाइस पे चला जाएगा और आउटपुट वोल्टेज मेरा क्या आ जाएगा, ई के बराबर, ठीक है। और उस टाइम मेरा क-, जब जैसे ही डायोड रिवर्स बाइस पे जाएगा, पाई टू टू पाई मेरा डायोड रिवर्स बाइस पे रहेगा तो करंट भी मेरा ज़ीरो रहेगा क्योंकि डायोड रिवर्स बाइस पे है। लेकिन जो वोल्टेज होगा वो मेरा किसके बराबर होगा, जो मेरा बैटरी वहाँ प्रोवाइडेड है, मीन्स जो ई प्रोवाइडेड है उसके बराबर मेरा आउटपुट वोल्टेज आएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम लोग बात करें यहाँ पे, ठीक है, तो अब हम लोग देखेंगे इस पर जो वी डी होता है मेरा, वी डी मीन्स क्या हो गया, वोल्टेज अक्रॉस द डायोड, ठीक है। तो जब मेरा डायोड कंडक्ट नहीं करेगा तब हम लोग वोल्टेज अक्रॉस डायोड निकालते हैं। इट, इट मीन्स जब मेरा यहाँ देखिए, जब मेरा केस आएगा पाई टू टू पाई, यहाँ मेरा डायोड क्या है, रिवर्स बाइस पे, यानी कि यहाँ कंडक्ट नहीं करेगा, तो हम लोग यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि मेरा कितना इस पे वैल्यू आएगा कि मैक्सिमम वैल्यू हम लोग अप्लाई कर सकते हैं पिक इनवर्स वोल्टेज, ठीक है। तो पिक इनवर्स वोल्टेज हम लोग यहाँ पे जो डायोड का आएगा वो मेरा कितना होगा, V M by V M plus E. V M plus E क्यों होगा? क्योंकि देखिए मान लीजिए मेरा डायोड यहाँ पे रिवर्स बाइस पे है, ठीक है, मीन्स ये डायोड रिवर्स बाइस पे, मीन्स अब इस पे मैक्सिमम वैल्यू कितना अप्लाई कर सकते हैं, तो ये जो मेरा जो सप्लाई अप्लाई कर रहा है वो होगा और प्लस ये मेरा मैक्सिमम कितना वैल्यू अप्लाई होगा। पहले हम लोग क्या बताते थे, ये मेरा मैक्सिमम वैल्यू होगा, लेकिन अब प्लस यहाँ पे ई भी है तो ई मेरा क्या हो जाएगा, मेरा मैक्सिमम वैल्यू के साथ ये प्लस होके मीन्स अब हम मेरा पी आई वी जो होगा वो वी एम प्लस ई हो जाएगा, ठीक है। तो यही सिंपल सिंपल यहाँ पे बना हुआ है। देखिए जो मेरा मैक्सिमम वैल्यू आएगा वो क्या होगा, वी एम प्लस ई, ठीक है। तो सिंपली था मेरा ये हो गया, वोल्टेज अक्रॉस द डायोड भी मेरा फाइंड हो गया। अब नोट करके देखिए यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले हम लोग क्या फाइंड करेंगे, आई एवरेज वैल्यू। तो सिंपली आई एवरेज वैल्यू जो है ये मेरा आई एवरेज का फॉर्मूला होगा one upon T integration zero to T I naught T D omega T, ठीक है। आई नॉट का वैल्यू मेरा V M sine omega T minus E upon R है, ठीक है। तो इसकी जगह पुट कर दिया। मेरा टाइम पीरियड कितने से कितने देर के लिए कंडक्ट कर रहा है, तो थीटा वन से थीटा टू, ठीक है। मेरा जो कंडक्शन है, मेरा जो कंडक्शन हुआ है वो theta one to theta two ही हुआ है, तो उसी का हम लोग वैल्यू फाइंड करेंगे ना। तो ये सिंपली उसका वैल्यू हम लोग फाइंड कर रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग इसको इंटीग्रेट करेंगे तो मेरा ये वैल्यू आएगा, ठीक है। तो मेरा आई एवरेज फाइंड हो गया, आई एवरेज फाइंड हो गया तो हम लोग वी एवरेज आराम से निकाल सकते हैं, means I average into R plus E. E मेरा पोटेंशियल ऑलरेडी प्रेजेंट है इसलिए प्लस ई कर दिया हम लोग, ठीक है। तो वी एवरेज भी फाइंड हो गया। अब मेरा कंडक्शन एंगल, कंडक्शन एंगल मेरा theta one to theta two मेरा कंडक्ट कर रहा है डायोड, ठीक है। मीन्स यहाँ से यहाँ तक करंट फाइंड हो रहा है, इसलिए मेरा जो ये कंडक्शन एंगल होगा वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, theta two minus theta one, ठीक है। और एक्सटेंशन एंगल क्या था जी मेरा, एक्सटेंशन एंगल जो था वो मीन्स कहाँ तक मेरा डायोड कंडक्ट कर रहा है, means up to what angle diode is conducting. तो सिंपली मेरा थीटा टू तक ही डायोड कंडक्ट कर रहा है, इसलिए मैंने यहाँ थीटा टू लिख दिए, ठीक है। पीक इनवर्स वोल्टेज भी हमको मिल चुका है वी एम प्लस ई, ठीक है। अब यहाँ सर्किट टर्न ऑफ, ठीक है, circuit sorry circuit turn off time नहीं, sorry circuit turn on time होगा, ठीक है। अगर circuit turn on time means क्या होता है कि मेरा कहाँ से कहाँ मेरा डायोड कंडक्ट कर रहा है। सर एक होता है सर्किट टर्न ऑफ टाइम और एक होता है सर्किट टर्न ऑन टाइम। तो अगर टर्न ऑन का हम बात करें, सर्किट टर्न ऑन टाइम का, तो वो मेरा क्या होगा, कंडक्शन एंगल अपॉन ओमेगा, ठीक है। तो conduction angle upon omega is equals to circuit turn off time, ठीक है। और, और अगर हम लोग बात करें सर्किट टर्न ऑफ टाइम का, तो सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या लिखेंगे हम लोग, circuit turn off time T C off क्या होगा जी, टी सी ऑफ, यहाँ से हम लोग फाइंड करेंगे टी सी ऑफ क्या आएगा मेरा, यहाँ देखिए टी सी ऑफ यहाँ क्या आएगा मेरा, कहाँ से कहाँ मेरा कंडक्ट नहीं कर रहा है, तो ये देखिए ये एंगल मेरा क्या है, two pi plus theta one, ये मेरा एंगल है, ठीक है, माइनस यहाँ theta two by omega. Circuit turn off time यहाँ क्या आ जाएगा, ठीक है, तो ये मेरा सिंपली क्या हो गया, सर्किट टर्न ऑफ टाइम, ठीक है। अगर circuit turn on turn on time का बात करें तो हम लोग सर्किट टर्न ऑफ टाइम कैसे निकालेंगे, जो मेरा कंडक्शन एंगल होगा अपॉन ओमेगा, और circuit turn off time means conduction angle जो मेरा नहीं है उसके अलावा जो रहेगा, मीन्स जहाँ मेरा डायोड कंडक्ट नहीं कर रहा है, मीन्स यहाँ से यहाँ तक मेरा सर्किट टर्न ऑफ है, तो ये ओमेगा सी हो गया। तो इस वैल्यू को हम लोग क्या निकालेंगे, सिंपली ये मेरा सर्किट टर्न ऑफ टाइम है, तो यहाँ से मीन्स इस वैल्यू को हम लोग लिए माइनस इस वैल्यू इज इक्वल्स टू मेरा सर्किट टर्न ऑफ टाइम हो जाएगा, ठीक है। तो ये ओवरऑल था मेरा RE Load के बारे में, ठीक है। तो सिंपली इसको हम लोग बैटरी चार्ज भी बोलते हैं, इसका हम लोग सर्किट डायग्राम देखे, वेवफॉर्म देखे, हम लोग देखे ये कि पहला केस में हम लोग देखे कि मेरा डायोड कैसे मेरा कंडक्ट कर रहा है, कहाँ कंडक्ट नहीं कर रहा है। फिर सेकंड केस में हम लोग पहला केस देखे ज़ीरो टू पाई तक, फिर सेकंड केस में हम लोग पाई टू टू पाई देखें, ठीक है। तो ये ओवरऑल था मेरा RE Load के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे आर एल ई लोड। जब आर एल ई लोड देखेंगे तो बस वहाँ पे क्या होगा, सिंपली सा आ, सारा ग्राफ सेम होगा, बस जो मेरा एल के चलते जो मेरा एल जो चार्ज स्टोर करेगा, जिसके चलते जो मेरा करंट जो है वो मेरा उसका कंडक्शन एंगल मेरा इंक्रीज हो जाएगा, मीन्स यहाँ से यहाँ तक मीन्स बीटा तक वो कंडक्ट करने लगेगा, बस उतना ही डिफरेंस होगा। और जो मेरा वोल्टेज होगा वो भी क्या होगा, मेरा इंक्रीज करेगा और बीटा तक फॉलो करेगा, ठीक है। बस इतना ही डिफरेंस होगा आर एल ई लोड में, ठीक है। Thank you all of you.